मिस्रोद इलाके में युवक की रजाई में आग लगने से मौत हो गई युवक खेत में पानी लगा कर आया था घर के बाहर बिस्तर के पास ही आग जला कर सो रहा था तब ही अचानक रजाई में आग पकड़ ली आनन फानन में परजनों ने उसे हमीदिया में भरती कराया इलाज के दोरान बुधवार रात युवक ने दम तोड़ दिया पुलिस ने पीम कराकर सब परजनों को सुपुर्द कर दिया एसाई सिप बावा त्रिपाठी ने बताया रानी पिपलिया का रहने वाला विजय रजाई में आग पकर ली विजय के नसे में होने की वज़य से उसे आग का पता ही नहीं चला जिसकी वज़य से 70-80 जुलस किया परजनों ने हमीदिया में भरती कराया चार दिन इलाज चलने के बाद बुधवार रात साड़े आठ बजे उसने दम तोड़ दिया पुलिस न घर पर भी कम ही आता था ज्यादा समय खेतों में रहता था सरदी के दिनों में इस तरह कि ये पहली घटना नहीं है पिछले साल भी इस तरह के मामले सामने आ चुके थे है हमारे यहां लेजर कैंसर अस्थी रोग एंडोस्कोपी लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अब रीवा के नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेस पटेल के द्वारा उप्लब्ध करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 पर या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल होस्पितल समानतिराहा रीवा संपर्क करें 07662359974 पर या फिर संपर्क करें 86028859900 पर